स्टूडेंट्स, अब हम एक नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, estimate of water supply and sanitary works. तो इसमें सबसे पहला क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं मैन होल का। हमें मालूम है कि मैन होल हम जब कहीं पर सीवर लाइन या वाटर सप्लाई के लिए पाइपलाइन बिछा रहे होते हैं तो बीच-बीच में सफ-, साफ़ सफाई पर्पज़ के लिए हम वहाँ पर बीच में मैन होल देते हैं, ताकि वहाँ पर कोई मैन होल का मतलब ही है कि वहाँ पर कोई व्यक्ति घुस सके और अंदर में जा कर के अगर कहीं कुछ है उस पाइप में तो साफ़ सफाई की जा सके। तो हम चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। अब क्वेश्चन हमारा है prepare a detail estimate of a manhole from the given drawings. हमें, हमें ड्राइंग दी हुई है, इससे हमें एक मैन होल का estimate बनाना है and general specification. General specification दिया है तो हम इसका यूज करेंगे, यदि नहीं दिया होता तो हम अपने मन से इसका स्पेसिफिकेशन मान लेते। जैसे अगर फ्लोर कंक्रीट है तो उसका वह एक तीन छः यहाँ पर दिया हुआ है, नहीं दिया रहता तो हम एक तीन छः एक चार आठ कुछ भी अपने मन से ले सकते थे, लेकिन स्पेसिफाई करना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए हम अब क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। पहला आइटम है earth work in excavation, number एक होगा। इसका लेंथ की बात करें तो दो अस्सी, ये देखिए यहाँ पर दिया हुआ है दो सौ अस्सी सेंटीमीटर दिया हुआ है, ठीक है, लेंथ हो गया। ब्रिड्थ जो है ये दिया हुआ है वन नाइन्टी, एक सौ नब्बे हो गया। अब हमारे हाई, हाइट या डेप्थ की बात आती है, ठीक है, तो हाइट या डेप्थ कैसे निकाला हुआ है, देखिए यहाँ से यहाँ तक सेवेंटी सत्तर है, यहाँ से यहाँ तक एक सौ पचास है और ये चालीस है और ये बीस है। तो इन सबको टोटल करेंगे बीस चालीस साठ और एक सौ पचास दो दस और ये सत्तर, तो दो अस्सी हुआ। और ये जो बीच में आरसीसी स्लैब है ये बारह सेंटीमीटर का, ठीक है, इसे भी हम ऐड करेंगे तो हमारा लगभग आएगा कितना, टू नाइन्टी टू। तो हम उसे एक राउंड ऑफ करके टू नाइन्टी ले लिए हैं, ठीक है। तो हमारा जो है क्वांटिटी आ गया क्यूबिक मीटर में। नेक्स्ट है दूसरा आइटम सीमेंट कंक्रीट एक तीन छः with brick blast foundation and bed benching में, ठीक है। तो फाउंडेशन में जो हमारा है देखिए एक नंबर होगा, एक मैनहोल के लिए निकाल रहे हैं तो जितना हम अर्थ वर्क करते हैं उतने में ही हम पीसीसी करते हैं, तो हमारा वही लेंथ वही ब्रिड्थ, सिर्फ हाइट चेंज हो जाएगा। तो हमें बीस सेंटीमीटर पीसीसी करना है जो कि हमें ड्राइंग में दिया हुआ है, ठीक है। तो इसकी क्वांटिटी आ गई। नेक्स्ट है बेंचिंग, तो बेंचिंग हमारा क्या है, ध्यान से देखिए ये वाला पोर्शन है बेंचिंग का, ठीक है। तो इसमें हमारा ये दिया हुआ है थर्टी एट इधर और ये हमारे जो यहाँ से यहाँ तक की चौड़ाई है नाइन्टी दिया हुआ है, ठीक है। तो हमारा यहाँ पर जो है नंबर वन हो जाएगा। लेंथ कितनी है वन एट्टी, ये देखिए वन एट्टी यहाँ से यहाँ तक, ब्रिड्थ है नाइन्टी, ये यहाँ से यहाँ तक यही वाली नाइन्टी। और इसके बाद जो है हाइट या डेप्थ की बात हो रही है तो इसमें बेंचिंग का जो हम टोटल हमारी पाइप के डाया कितना है, पाइप का डाया है कितना फोर्टी है, ये देखिए यहाँ पर फोर्टी दिया हुआ है हाइट, ठीक है। तो इस फोर्टी को ले लिया तो हमारा इतना आ गया टोटल। हमारा जो पीसीसी वर्क है या फिर जो हमारा सीमेंट कंक्रीट ब्रिक बालास्ट का है इतना आ गया। अब इसमें से हमें डिडक्ट करना है कुछ पोर्शन को, तो चलिए उसको देख लेते हैं। अपर पोर्शन जो है मेन चैनल का, यानी मेन चैनल यानी ये फोर्टी एम एम डाया वाली पाइप की बात हो रही है, ये वाली। तो इसमें हम अपर पोर्शन जो है मेन चैनल का एक नंबर होगा, 180 लेंथ वही रहेगी। अब यहाँ पर ब्रिड्थ जो है उसको हम एवरेज लेना पड़ेगा। यहाँ पर ये 90 है और ये इधर पे 38 है, तो इन दोनों का एवरेज लेंगे, टू से डिवाइड कर देंगे दोनों को ऐड करके, तो हमारा एवरेज आ जाएगा। और इसकी हाइट जो है 15 सेंटीमीटर हमें लेना है। तो यहाँ पर ये 15 सेंटीमीटर हमें क्या लेना है, ये ऊपर से जो है हमारा इतना खुला हुआ है, यहाँ पर जो जहाँ पर भी मैन होल होता है ना, वहाँ पर जो है जो हमारा चैनल रहता है, जो पाइपलाइन रहती है, उसको वहाँ पर खुला रखते हैं, तभी तो हमारी साफ़ सफाई हो पाएगी, ठीक है। और ये जो आपको ये दिख रहा है ना, ये पैक नहीं है, ये हमारा ये वाला पोर्शन दिख रहा है, ठीक है, जो हमारा रिलीविंग आर्च है, ताकि जो पाइप के ऊपर प्रेशर ना पड़े। यहाँ से पाइप स्टार्ट हो रही है तो जो हमारा ये स्ट्रक्चर बना हुआ है ये डायरेक्ट पाइप पर लोड ना पड़े, उसको जो है इसका प्रेशर रिलीव करने के लिए बगल अगल बगल में जो ग्राउंड है उस पर जो है इसका प्रेशर जाए, इसके लिए बना हुआ है। तो ये वो चीज़ दिख रहा है, ठीक है। हमारी जो ये चैनल जो है हमारा यहाँ से खुला हुआ है ऊपर की ओर, तो ऊपर से कितना खुला हुआ है 15 सेंटीमीटर, ये हमें लगभग मान करके चलना है और याद भी रखना है, ठीक है। तो अपर पोर्शन अब जो है किसका, ब्रांच चैनल का, इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा। अब जो है हमारा ब्रांच चैनल का है एक नंबर जो है इसकी लेंथ जो है 30 सेंटीमीटर, यहाँ से यहाँ तक का जो है अप्रॉक्स में 30 सेंटीमीटर हमें लेकर के चलना है। तो इसे हमें 30 कैसे लेना है, देखिए यहाँ पर हमारा जो है टोटल यहाँ से यहाँ तक 90 है और 40 तो हमारा निकल गया क्या, ये ओपन चैनल का जो ये पाइप का डाया है ये यहाँ से यहाँ तक 40 है, तो बचा कितना हमारा, इधर 25 बचा और इधर 25 बचा, तो ये हमारा हल्का सा इंक्लाइंड है, तो उससे हमें ज़्यादा लगभग 5 सेंटीमीटर 30 लेकर के चलना है। इसके बाद है ब्रिड्थ जो है 20 सेंटीमीटर हमारी जो ब्रांच कैनाल है वो, सॉरी ब्रांच जो हमारा है पाइप, तो ये हमारा यहाँ पर है और 15 दोनों में ऊपर से 15 सेंटीमीटर का खुला रहेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर जब इसका मल्टीप्लाई कर देंगे तो 0.01 आएगा और डिडक्ट कर देंगे इसको तो हमारा टोटल डिडक्शन इतना और नेट टोटल आ जाएगा डिडक्शन के बाद जो है 1.35 क्यूबिक मीटर हमारा क्या आ गया, पीसीसी वर्क आ गया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा brick work, first class brick work in one four cement mortar long wall first step की बात हो रही है। लॉन्ग वॉल की लेंथ कितनी है, 260, तो ये कैसे आई है, देखिए लॉन्ग वॉल में हमें मालूम है कि जितना होता है हमारा इंटीरियर का जो लेंथ होता है उसमें लॉन्ग वॉल में जो वॉल की विड्थ होती है उसको ऐड करते हैं, तो हमारा यहाँ पर देखिए अंदर कितना है, एक अस्सी है, एक सौ अस्सी, तो दोनों साइड में कितना है हमारा, इधर का 30 और इधर का 30 ऐड कर देंगे थर्टी नहीं, अपन ये नीचे की बात कर रहे हैं, ये इधर फोर्टी सेंटीमीटर है ना, तो इसमें फोर्टी फोर्टी ऐड करेंगे। इसका मतलब है कि हमारी जो ये वाली लेंथ है टू सिक्सटी कैसे आई है, one eighty plus sixty, sorry forty plus forty, तो हमारा ये हो जाएगा टू सिक्सटी। और इसका ब्रिड्थ जो है, जितना ब्रिड्थ रहता है उसी को हम दो गुना करके ऐड कर देते हैं। एक अस्सी था हमारा और चालीस चालीस अस्सी जो है ऐड हो गया। और हाइट इसका नब्बे सेंटीमीटर, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, यहाँ से जहाँ से हमारा पीसीसी है उसके बाद से ऊपर तक है। अब बात आती है कि बीच में पाइप भी है, तो इस पाइप के लिए हमने डिडक्शन नहीं किया हुआ है, यदि चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन वो माइनर डिफरेंस आएगा इसलिए उसको नहीं किया गया है, ठीक है। अब लॉन्ग वाल सेकेंड स्टेप की बात हो रही है, जिसमें थर्टी सेंटीमीटर विड्थ वाली बात है, ये थर्टी सेंटीमीटर वाली, तो एक अस्सी और तीस तीस साठ ऐड हो जाएगा तो दो चालीस आ जाएगा, तीस और इधर एक मीटर हाइट जो है यहाँ से देखिए यहाँ से यहाँ तक का एक मीटर है, ठीक है, हंड्रेड सेंटीमीटर दिया हुआ है। नेक्स्ट है long wall third step, third step की बात हो रही है, एक मीटर यहाँ पर दे भी दिया है, कैसे कैसे आया है, सिक्सटी ये वाली पोर्शन है, ठीक है, और बीस इधर का बीस इधर का, ठीक है, तो हमारा सौ सेंटीमीटर यानी वन मीटर आ गया है, ट्वेंटी इसका वॉल विड्थ है, और जो हमारा सेवेंटी है हाइट, यहाँ से यहाँ तक की हाइट हो गई, इस यहाँ पर भी क्वांटिटी आ जाएगी। अब लॉन्ग वॉल फर्स्ट स्टेप, यहाँ पर लॉन्ग नहीं मिसप्रिंट है, यहाँ पर शॉर्ट होगा, ठीक है, तो शॉर्ट वॉल जो है फर्स्ट स्टेप की बात हो रही है, तो इसमें हम क्या करते हैं, माइनस करते हैं, जहाँ पर भी लॉन्ग वॉल में ऐड करते हैं वॉल विड्थ को और शॉर्ट वॉल में माइनस करते हैं। तो हम माइनस करते हैं कब, जब हमारा सेंटर टू सेंटर लेंथ हो। यहाँ पर हमें क्लियर स्पान ही अंदर वाला ही लेंथ दिया हुआ है, तो हम सीधे 90 90 90 तीनों के लिए ले लेंगे, जो अंदर वाली है शॉर्ट वाल, ठीक है। ये वाली लॉन्ग वाल हो रही थी तो लॉन्ग वाल में वॉल विड्थ को हम ऐड किए थे, अगर सेंटर तक होता तो हम इसका एक वॉल विड्थ ऐड करते, लेकिन यहाँ पर हमारे अंदर का दिया हुआ था, दो दोनों वॉल विड्थ हमने ऐड कर दिए हैं, ठीक है। यहाँ पर शॉर्ट वॉल में कुछ नहीं होगा माइनस, अंदर से अंदर ही हमें दिया हुआ है नाइन्टी चालीस, वही चीज़ें हैं, बस यहाँ पर लेंथ तीनों की ध्यान रखिएगा। और चालीस तीस बीस वॉल विड्थ है, इसके बाद ये हाइट भी दिया हुआ है, क्वांटिटी आ गई ये। इसके बाद है सीमेंट पॉइंटिंग, तो एक रेशियो दो की बात हो रही है। Long wall up to slab, इस स्लैब तक का ही हम पहले निकाल रहे हैं, ठीक है, इस स्लैब तक का। तो लॉन्ग वाल यही वाली है ना, ये वाली लॉन्ग वाल और ये वाली लॉन्ग वाल है, और शॉर्ट वाल ये वाली और ये वाली होंगी। तो पहले लॉन्ग वाल की हम बात कर रहे हैं, दो नंबर होगा ये आमने सामने की, इसकी लेंथ कितनी होगी हमारी, इस यहीं तक की बात हो रही है, ठीक है। तो अब हमें पॉइंटिंग यानी प्लास्टर का तो सीधा सरफेस एरिया निकाल देना है, अंदर अंदर इस पे। अब दीवार के जो मतलब जो दीवार ज्वाइंट है, जैसे हमारी अगर ये दीवार है तो हम इस वाले पोर्शन पे थोड़ी ना कर पाएंगे, हमें तो सिर्फ ये क्लियर स्पान ही चाहिए। तो क्लियर हमारा कितना दिया है, देखिए एक सौ अस्सी है, तो एक सौ अस्सी ये हो गया, और इसका हाइट यहाँ से लेकर के यहाँ तक का कितना है, एक सौ पचास है, तो ये एक पचास हो गया। Short wall up to slab, short wall भी दो नंबर होंगे आमने सामने की, नब्बे सेंटीमीटर है इसका, ये इधर दिख रहा है, तो यहाँ पर इसकी भी हाइट 150 है, क्वांटिटी आ गई। शॉर्ट जो है लेफ्ट फेस की बात हो रही है, तो लेफ्ट फेस यानी इस साइड वाले की बात हो रही है। तो शॉर्ट वाल हमारा ये वाला है, ये इसका जो कि हमें यहाँ दिख रहा है, तो 90 सेंटीमीटर इसकी क्या है लेंथ है, और इसकी हाइट कितनी हो जाएगी, यहाँ पर देखिए यहाँ से यहाँ तक का हाइट ये है और इधर वाले पोर्शन की बात हो रही है ना, तो यहाँ पर स्लैब भी तो है, 12 सेंटीमीटर और ऐड हो जाएगा। ये देखिए हमने लिखा भी हुआ है यहाँ पर, तो 70 और 12 बयासी हो गया। नेक्स्ट है शॉर्ट राइट फेस, यानी इस साइड वाले की बात हो रही है, तो इस साइड तो यहाँ पर स्लैब है, इसमें 12 ऐड हम नहीं करेंगे, तो यहाँ पर हमारी कितनी हो जाएगी हाइट जो है 70 ही रहेगी। तो हमारा ये यहाँ पर जो है 90 लेंथ और 70 हाइट हो गई और इतनी क्वांटिटी आ गई। इसके बाद जो रिमेनिंग फेस बच रहा है दो नंबर, ये आमने सामने वाले की, जैसे ये लेफ्ट और राइट हो गया तो आमने सामना इस साइड वाला और इस साइड वाला जो बच रहा है आमने सामने का, तो टू नंबर्स होगा। और ये 60 यहाँ से यहाँ तक दिया ही हुआ है लेंथ, और इसका जो हाइट है ये भी कितना होगा 70 और 12 सेंटीमीटर स्लैब का जो थिकनेस है, ये 70 और 12 बयासी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हमारी ये क्वांटिटी आ गई स्क्वायर मीटर में। अब हम प्लास्टर जो है नीचे फ्लोर में होने वाला है, ठीक है, तो हमारा फ्लोर कितना है देखिए एक अस्सी जो हमारी चौड़ाई है यहाँ पर ये एक अस्सी, ठीक है, और हमारा जो है इधर का ब्रिड्थ, तो हमारा यहाँ पर एक बीस कैसे आया हुआ है देखिए क्लियरली लिखा हुआ है, 90 सेंटीमीटर हमारा ये विड्थ है और इसके बाद थर्टी सेंटीमीटर एक्स्ट्रा लिया है, और ये एक्स्ट्रा किस लिए लिया है, कर्वेचर के लिए। यहाँ पर चैनल जो है हमारा ऐसे सी शेप में होगा ना नीचे, तो उसके लिए एक्स्ट्रा लेंथ बढ़ेगी, तो इसका जो है अप्रॉक्स में थर्टी सेंटीमीटर एक्स्ट्रा बढ़ा करके ले लिया है। तो यहाँ पर स्क्वायर मीटर में जो नीचे में फ्लोर में प्लास्टरिंग है वो हमारा आ गया। नेक्स्ट अब हमें निकालना है आरसीसी स्लैब निकालना है। तो आरसीसी स्लैब जो है हमारा ये वाला स्लैब है, ठीक है, तो ये एक नंबर है एक चैम्बर में, ठीक है, वर्किंग चैम्बर के लिए जो हमारा ये स्लैब है इसी के लिए हम बात करें, वर्किंग चैम्बर का एक नंबर है। इसका जो लेंथ है जो होगा हमारा कितना 135, ये कैसे होगा बता रहा हूँ मैं। तो ये कैसे है देखिए, यहाँ से यहाँ तक एक अस्सी है और इसमें से 60 माइनस कर देंगे तो 120 आएगा। यहाँ पर 120 आया ये वाला पोर्शन, ये चीज़ यहाँ भी दिया हुआ है देखिए 120, और 15 सेंटीमीटर जो है दीवार के अंदर घुसा हुआ है सपोर्ट के लिए, तो ये 15 सेंटीमीटर ये, तो 120 प्लस 15 135 हमारा ये हो गया। और ये जो ब्रिड्थ है वो ब्रिड्थ कैसे आ रही है, 90 प्लस 15 प्लस 15, इसमें भी तो सपोर्ट में जाएगा दोनों साइड में, तो यहाँ पर तो इस साइड में कुछ है नहीं सपोर्ट के लिए, ठीक है, तो ये इस साइड सामने वाले में, इधर वाले में और इसके फ्रंट वाले में जो है हमारा सपोर्ट लेगा, यानी तीन साइड से इसको सपोर्ट मिल रहा है। तो हमारा यहाँ पर 90 प्लस 15 तो ये 120 हो गया और इसका डेप्थ जो है 12 सेंटीमीटर है ही। इसके बाद है रूफ स्लैब ऑफ शाफ्ट, इसके ऊपर वाले की बात हो रही है, तो इसमें हमारा जो है कितना ये साठ है, दस इधर और दस इधर, तो यानी कि साठ दस सत्तर दस अस्सी, ये हो गया हमारा लेंथ। और जो ब्रिड्थ है ये हमारा नब्बे प्लस दस प्लस दस, ये नब्बे है और दोनों साइड में दस दस सपोर्ट पे चला जाएगा, तो ये चारों साइड से इसको सपोर्ट मिल रहा है, इसलिए ऐसा हम कर रहे हैं। तो हमारा एक दस हो गया और दस सेंटीमीटर इसका थिकनेस है, ये देखिए दिया हुआ है, ठीक है। तो हमारी ये क्वांटिटी आ गई, इसको ऐड कर देंगे। तो अब हमारी बात आती है मैन होल, जहाँ पर मैन होल है वहाँ पर तो हमारा स्लैब कास्टिंग है नहीं, तो उसको हम माइनस करेंगे। तो स्लैब कास्टिंग के माइनस के लिए हमारा इसमें दिया हुआ है पैंतालीस सेंटीमीटर डाया का हमारा जो है ये forty five centimetre dia C I manhole cover है, तो पाई डाया का स्क्वायर अपॉन फोर, इससे हमारा क्या है कि हमारा इस इंटू डेप्थ कर देंगे तो एरिया निकल गया, ये एरिया इंटू हाइट कर देंगे तो वॉल्यूम आ जाएगा, तो ये वॉल्यूम को हम माइनस कर देंगे तो हमारा इतना जो है क्यूबिक मीटर में कंक्रीट आ गया। इसके बाद आरसीसी वर्क, इसके बाद जो है सीआई मैन होल बयालीस सेंटीमीटर डाया का फ्रेम सहित एक नंबर चाहिए। और इसके बाद आयरन फुट स्टेप्स जो है हमें उस पर चढ़ने के लिए हमें आयरन का फुट स्टेप्स चाहिए, तो इसको काउंट कर लेंगे, one two three four five six seven, seven numbers आप चाहिए, तो सेवन नंबर में हम आयरन फुट स्टेप के लिए सिक्सटीन एम एम डाया बार का हमने ये इसका फ्रेम, you frame जो भी जैसा आएगा इसका जो है हमने नंबर्स पे निकाल लिया। तो हमारा ये क्वेश्चन estimate यहाँ पर कंप्लीट हुआ। इसके बाद अब्स्ट्रैक्ट बनाना है, तो अब्स्ट्रैक्ट तो बहुत ईजी है, इसमें सीधा हमारा जो हमने ऊपर में क्वांटिटी निकाली है तो उसमें पर्टिकुलर्स ऑफ आइटम यानी जो हमारा वर्क है उसका नेम लिखेंगे आइटम का, और उसके बाद क्वांटिटी, यूनिट, रेट। अब रेट हमें देखिए किसी भी क्वेश्चन में पहले से नहीं दिया हुआ है, तो हमें एक अप्रॉक्स में जो भी क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, जो भी वर्क है, जैसे अर्थ वर्क जहाँ जहाँ भी आता है तो आप लगभग हर जगह का रेट याद रखिएगा अप्रॉक्स में, ठीक है। तो बुक में बहुत कम है, आप अभी प्रेजेंट का मार्केट रेट भी हमें याद कर सकते हैं, या फिर एस ओ आर का जो रेट हमें मालूम हो कुछ उसके लगभग में चलेगा। हमें सिर्फ क्या एक सामने वाला एग्जाम में आइडिया पूछता है, ना कि एग्जैक्ट उसको जानना रहता है, ठीक है। तो हमारा ये यहाँ पर आ जाएगी क्वांटिटी इंटू रेट का मल्टीप्लाई करेंगे तो अमाउंट आएगा, और ऐसे ही सारे उसका आ जाएगा अमाउंट। और फिर उसके बाद लास्ट में हम क्या करेंगे, ये देखिए यहाँ पर हम ये ज़रूर ध्यान रखिएगा तीन परसेंट और दो परसेंट यानी टोटल फाइव परसेंट जो हम ऐड करते हैं क्या कंटिजेंसीज और वर्क चार्ज इस्टेब्लिशमेंट, तो हमारा ये टोटल ग्रैंड टोटल आ जाएगा। बस इतना ही है इस क्वेश्चन में। Thank you.